Hi guys, welcome back to my channel. Hope you all are doing great. So इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कोल इंडिया के बारे में। मेरे पास काफ़ी सारे ईमेल्स आए हैं जहाँ पे लोगों का क्वेश्चन है कि कोल इंडिया में क्या हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। कोल इंडिया एक पीएसयू कंपनी है, एक बहुत अच्छे प्राइस पर चल रही है, ऑल टाइम लो पर चल रही है, तो ये इस प्राइस पर बहुत अच्छी लग रही है, तो क्या हम इसमें इन्वेस्ट कर लें। सो, इस वीडियो में हम कोल इंडिया का डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे और डिस्कस करेंगे कि क्या इस स्टॉक को ख़रीदना चाहिए या फिर नहीं ख़रीदना चाहिए। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप जब भी किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करने का सोचते हैं तो सबसे पहले उस स्टॉक को देखिए कि उसने पिछले एक साल में मंदी ज़्यादा दिखाई है या फिर तेज़ी ज़्यादा दिखाई है, उसने ज़्यादातर समय तेज़ी की है या फिर ज़्यादातर समय गिरावट देखी है। फिर पाँच साल देखिए कि पाँच साल में उसने ज़्यादातर तेज़ी दिखाई है या फिर गिरावट दिखाई है। अगर उसने ज़्यादातर समय उसने गिरावट में बिताया है तो क्या आपको लगता है कि वो स्टॉक आपको आने वाले पाँच साल में पैसा बना के देगा? वहीं उसी तरफ आप कोई ऐसा स्टॉक देखते हैं जिसमें ज़्यादातर समय उसने तेज़ी दिखाई है, गिरावट होती है, बहुत हल्की सी गिरावट होती है, बहुत कम समय के लिए होती है, फिर वो लगातार तेज़ी दिखाता है। तो आप बस ये सिंपल क्वेश्चन अपने आप से पूछिए कि पैसा कहाँ बनेगा, ऐसे स्टॉक में जो हमेशा गिरावट दिखाता है या फिर ऐसे स्टॉक में जो हमेशा तेज़ी दिखाता है। तो ये दो सिंपल क्वेश्चन आप अपने आप से पूछेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इस स्टॉक में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। So multi time frame analysis करेंगे कोल इंडिया का। मंथली चार्ट आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। इस स्टॉक को अगर हम मंथली चार्ट पे देखें तो इस स्टॉक ने हाई बनाया था मई 11 में, मई 2011 में करीब 400 के आसपास, और उस हाई को ये स्टॉक अभी तक निकाल नहीं पाया। इसने कोशिश करी थी अगस्त 15 में उस हाई को निकालने की, बट उसके बाद से अगर आप देखें तो लगातार ये स्टॉक गिरावट दिखा रहा है। स्ट्रक्चर देखेंगे तो लोअर लो लोअर हाइस का स्ट्रक्चर इसमें अभी तक बना हुआ है। तो मंथली चार्ट एक लॉन्गर टाइम फ्रेम है, तो लॉन्गर टाइम फ्रेम का मतलब है कि लॉन्ग टर्म में भी ये जो स्टॉक है मंदी में है, डाउन ट्रेंड में है। इसका मंदी का स्ट्रक्चर ब्रेक होगा जब ये पिछला हाई निकालेगा। पिछला हाई आप देख रहे हैं 217 के आसपास है और ये स्टॉक अभी चल रहा है करीब 113 के आसपास। तो इसे तेज़ी में आने के लिए करीब करीब 100% भरना पड़ेगा अगर आप यहाँ परसेंटेज टर्म्स में देखें। सो, इस स्टॉक को केवल अप ट्रेंड में आने में ही करीब यहाँ से 100% भरना पड़ेगा, तब जाके ये तेज़ी का स्ट्रक्चर इसमें बनेगा, अप ट्रेंड का स्ट्रक्चर बनेगा। तो क्या आपको लगता है कि ये लेवल्स ये आसानी से निकाल पाएगा, आसानी से ये यहाँ पर दुगना हो जाएगा? ऐसा स्टॉक जो करीब पाँच साल से लगातार गिर रहा है। तो अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो यहाँ पर दो चीज़ें हो सकती हैं, या फिर ये इसी लेवल के आसपास साइडवेज हो जाएगा तो उस केस में आपका जो पैसा होगा वो ब्लॉक होगा, या फिर इसमें हम और भी गिरावट देख सकते हैं, क्योंकि स्ट्रक्चर देखें तो अभी भी इसका स्ट्रक्चर वीक है, लॉन्गर टाइम फ्रेम में भी वीक है। आरएसआई देखें तो आरएसआई ऑल टाइम लो पर है, प्राइस भी ऑल टाइम लो पर है यहाँ पे, तो प्राइस और मोमेंटम दोनों ही लो हैं, दोनों ही सिंक में है, दोनों ही अलाइनमेंट में है। Okay, so monthly chart clearly हमें बता रहा है कि ये एक लॉन्ग टर्म डाउन ट्रेंड में है। तो ऐसा स्टॉक जो लॉन्ग टर्म डाउन ट्रेंड में है तो उसमें इन्वेस्ट करना क्या आपको समझदारी लगती है ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट करना? अब चलते हैं वीकली चार्ट पे। वीकली चार्ट की बात करें तो वीकली चार्ट पे भी आप सिमिलर स्ट्रक्चर देख रहे हैं, लोअर लो लोअर हाइस का। इस स्टॉक ने यहाँ पर कोशिश करी थी, अगर आप देखें यहाँ पे ये स्टॉक मार्च अगर देखें तो मार्च 20 में यहाँ पे ये स्टॉक होल्ड करने की कोशिश की, लेकिन अगर आप पिछले तीन हफ्ते देखें तो ये लेवल्स भी स्टॉक तोड़ चुका है नीचे की तरफ। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये लेवल्स भी यहाँ पर ये होल्ड नहीं कर पाए। अब ये सेम लेवल्स एक रेसिस्टेंस का काम करेंगे, जब तक ये लेवल्स यहाँ पे क्रॉस नहीं करता तब तक इस स्टॉक में हमें वीकली चार्ट पे भी तेज़ी देखने को नहीं मिलेगी। डेली चार्ट की बात करते हैं। सो डेली चार्ट पे भी आप सिमिलर स्ट्रक्चर देख रहे हैं, लोअर लो लोअर हाइस का स्ट्रक्चर है यहाँ पर। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ट्राइंगल जैसी कंसोलिडेशन हुई, लेकिन उसका जो ब्रेकआउट हुआ नीचे की तरफ हुआ। ओके, और अभी अगर यहाँ पे देखें डेली चार्ट पे आपको थोड़ी सी डाइवर्जेंस देखने को मिल रही है, तो हो सकता है यहाँ पे टेम्परेरी पुल बैक देखने को मिले, लेकिन आप अगर स्ट्रक्चर की बात करें मंथली, वीकली और डेली तीनों पर वीक है। डेली पे ये थोड़ा सा ओवरसोल्ड था, इसीलिए यहाँ पे डाइवर्जेंस दिख रही है, तो एक टेम्परेरी पुल बैक यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो हो सकता है यहाँ पे ट्रेडर्स के लिए अपॉर्चुनिटी है, लेकिन इन्वेस्टमेंट के लिए फ़िलहाल कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है जब तक हमें इसमें प्रॉपर रिवर्सल सिग्नल हमें चार्ट्स पर नज़र नहीं आते। ओके, सो ये हर टाइम फ्रेम हमें यही बता रहा है कि इन्वेस्टमेंट के लिए ये स्टॉक अच्छा नहीं है। इन्वेस्टमेंट के लिए आपको ऐसा स्टॉक ढूंढना चाहिए जो तेज़ी ज़्यादा दिखाता हो और मंदी कम दिखाता हो। सो आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो। अगर आपकी कोई क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपसे फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a happy learning.